पुलिस आरक्षक परीक्षा के लिए 2000 पुराने प्रश्न हम आपको डिटेल में उपलब्ध करा रहे हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि हीराकुंड बांध किस नदी पर निर्मित है? हमें इसे याद रखें कि हीराकुंड बांध महानदी पर स्थित है और ये जो हीराकुंड बांध है ये उड़ीसा में है। कहाँ पर? ओडिशा में, जिसे वर्तमान में ओडिशा कहा जाता है। ओके, अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर कि निम्नलिखित में से किसने आईएनसी के ऐतिहासिक लाहौर सत्र की अध्यक्षता की? तो इसका सही जवाब है कि जवाहरलाल नेहरू ने आईएनसी के ऐतिहासिक लाहौर सत्र की अध्यक्षता की थी। ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। अब हम बात करें कि यह सत्र कब हुआ था, तो उन्नीस सौ उनतीस ई में। कब? उन्नीस सौ उनतीस ई में लाहौर के इस ऐतिहासिक अधिवेशन में अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू रहे थे और इस अधिवेशन में भारत की पूर्ण स्वाधीनता का लक्ष्य पारित हुआ था। 1936 में लखनऊ में इन्हीं के नेतृत्व में कांग्रेस पार्लियामेंट्री बोर्ड की भी स्थापना हुई थी। पूछ लिया जाए कि कांग्रेस पार्लियामेंट्री बोर्ड की स्थापना कब हुई, तो 1936 में लखनऊ में। अगला प्रश्न है कि भारत में किस राज्य में सबसे कम जनसंख्या है? बहुत ही अच्छा प्रश्न, तो हमें इसे याद रखें, सबसे कम जनसंख्या है सिक्किम में। प्रश्न है कि कौन सा शहर उन्नीस सौ बहत्तर से उन्नीस सौ बारह तक, सॉरी सत्रह सौ बहत्तर से उन्नीस सौ बारह तक भारत की राजधानी रहा था? इसका सही जवाब है कि सत्रह सौ बहत्तर से उन्नीस सौ बारह तक भारत की राजधानी रहा था कलकत्ता। अब एक प्रश्न और बनता है, सिक्किम जो कि भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है, ये अंगूठे के आकार का राज्य है। ओके, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है कि निम्न नदियों में से कौन सी सतपुड़ा और विंध्य पर्वतमालाओं के बीच बहती है? तो सतपुड़ा और विंध्य पर्वतमालाओं के बीच बहने वाली नदी है नर्मदा। के विकल्प बी इसका सही जवाब है। अब बात करें नर्मदा के बारे में, तो हमेशा याद रखें कि नर्मदा नदी को रेवा के नाम से भी जाना जाता है और इस सतपुड़ा और विंध्य पर्वतमालाओं के बीच में बहती है। इसी के साथ साथ मध्य भारत की एक नदी है और भारतीय उपमहाद्वीप की ये पांचवी सबसे लंबी नदी भी है। और यह नर्मदा गोदावरी नदी और कृष्णा नदी के बाद भारत के अंदर बहने वाली तीसरी सबसे लंबी नदी है। Is that clear? आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है कान्हा। अगला प्रश्न है, लेकिन उससे पहले कान्हा राष्ट्रीय उद्यान के बारे में और भी जाने लेते हैं। देखिए, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कान्हा है। ये जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए विख्यात है तथा रुडयार्ड किपलिंग की प्रसिद्ध किताब धाराविक धारावाहिक जंगल बुक की भी प्रेरणा इसी स्थान से ली गई है। ओके, तो रुडयार्ड किपलिंग की प्रसिद्ध किताब क्या है? जंगल। ओके, तो जंगल बुक किसके द्वारा लिखी गई, ये प्रश्न पूछा है जेल प्रहरी में। तो रुडयार्ड किपलिंग ने जंगल बुक लिखी हुई है। ओके, और इस किताब की प्रेरणा कहाँ से ली गई? तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान से इसकी प्रेरणा ली गई है। अगला प्रश्न है, इंडिया गेट किस कौन से सैनिकों के स्मारक के रूप में बनाया गया था? तो हमेशा याद रखें, इंडिया गेट प्रथम विश्व युद्ध के सैनिकों के स्मारक के तौर पर बनाया गया था। अगला प्रश्न है, भारत का पहला उपग्रह किसके नाम पर रखा गया था? तो भारत के पहले उपग्रह का नाम आर्यभट्ट के नाम पर रखा गया था। तो विकल्प डी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला कौन थी? ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला हैं आशापूर्ण देवी। विकल्प बी सही जवाब। प्रश्न कि किस बांध के विरुद्ध नर्मदा बचाओ आंदोलन प्रारंभ किया गया था? तो नर्मदा बचाओ आंदोलन प्रारंभ किया गया था सरदार सरोवर बांध के विरुद्ध। प्रश्न है कि किन्नेर सनी वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? किन्नेर सनी वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है तेलंगाना में। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। प्रश्न है कि 2017 में सीनियर राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप में संतोष ट्रॉफी किसने जीती? ये करंट अफेयर से संबंधित प्रश्न है, तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं, लेकिन इस प्रश्न आपको इस प्रश्न से आपको ये सीख लेनी है कि जितनी भी ट्रॉफी रहती हैं, जितने भी पुरस्कार रहते हैं, यहाँ से एक प्रश्न बनता है आपकी परीक्षा में। ओके, अगला प्रश्न है कि भारत राज्य वन रिपोर्ट 2015 के अनुसार कौन से राज्य में प्रतिशत में वनों का सबसे बड़ा वन आवरण है? जिसका सही जवाब है मिजोरम। ओके, विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के कौन से नेता नेहरू के मंत्रिमंडल में पहले रक्षा मंत्री बने और बाद में वही गृह मंत्री भी बने? तो इनका नाम है कैलाश नाथ काटजू, जो कि नेहरू के मंत्रिमंडल में पहले रक्षा मंत्री बने और बाद में ये गृह मंत्री भी बने थे। अगला प्रश्न है, खजुराहो नृत्य पर्व हर वर्ष मनाया जाता है, यह पर्व प्राय किस माह में मनाया जाता है? तो हमेशा याद रखें, खजुराहो नृत्य फरवरी माह में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि पंचशील समझौते की घोषणा किसके द्वारा की गई? हमेशा याद रखें कि पंचशील समझौते की घोषणा की गई जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। विकल्प डी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि भारत के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो हमेशा याद रखें, भारत के महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा।
अगला प्रश्न है कि सिखों के पांचवें गुरु कौन से थे? इसी तरह पिछले पेपर्स में प्रश्न पूछा गया सिखों के तीसरे गुरु से संबंधित, सिखों के नवे गुरु से संबंधित। तो इसका सही जवाब है कि सिखों के पांचवें गुरु थे गुरु अर्जुन देव। ओके, विकल्प डी इसका सही जवाब। प्रश्न है कि उज्जैन प्राचीन काल में अवंती की राजधानी थी और वहाँ शासन किसका था? तो भाई वहाँ पर राजा विक्रमादित्य का शासन हुआ करता था। प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? देखिए एमपी का पेपर ऐसा नहीं किसी अन्य का नहीं पूछा, एमपी, यूपी और राजस्थान, छत्तीसगढ़ के कभी कभार पूछ लिया जाता है। तो उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल थी सरोजनी नायडू। अगला प्रश्न है, एक प्राकृतिक घटना जो पूर्वानुमानित नहीं की जा सकती है वो कौन सी है? तो भूकंप एक ऐसी प्राकृतिक घटना है जिसका पूर्वानुमान नहीं किया जा सकता, जिसका पूर्व आकलन नहीं किया जा सकता है। आप बने रहें Tez Education के साथ। इसी तरह के महत्वपूर्ण प्रश्न देखने के लिए हमारे द्वारा पुलिस आरक्षक परीक्षा के सभी पुराने पेपर्स का सॉल्यूशन उपलब्ध कराया जा रहा है। प्लेलिस्ट में जाएं और प्लेलिस्ट में आप सभी वीडियो क्रम से जरूर देखिएगा।